Good morning student. Previous video class में हमने अपना थर्ड चैप्टर बस की यात्रा की क्वेश्चन आंसर स्टार्ट किए थे। पार्ट से जो क्वेश्चन आंसर है वो हमने कंप्लीट कर लिए एंड पार्ट से जो आगे के जो क्वेश्चन आंसर थे वो भी हमने प्रीवियस वीडियो क्लास में कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम जो भाषा की बात के जो क्वेश्चन आंसर है वो आज की क्लास में हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर का जो क्वेश्चन है, बस वश बस तीन शब्द है। इनमें बस सवारी के अर्थ में, वश अधीनता के अर्थ में और बस पर्याप्त पर्याप्त अर्थात काफ़ी के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। जैसे बस से चलना होगा, मेरे वश में नहीं है, अब बस करो। उपयुक्त वाक्यों के समान तीनों शब्दों से युक्त आप भी दो दो वाक्य बनाइए। इन तीनों शब्दों से क्या बनाने हैं हमें? दो दो वाक्य बनाने हैं। इन शब्दों से बने दो दो वाक्य इस प्रकार है। देखिए फर्स्ट देखिए, बस सवारी के अर्थ में, इसका अर्थ जो है किसमें लेंगे अपन? सवारी के अर्थ में। तो फर्स्ट जो बनता है वाक्य वो क्या है? मैं विद्यालय स्कूल बस से जाता हूँ। बस का प्रयोग हो गया। बस शब्द का प्रयोग इस वाक्य के अंदर हुआ है। देखो, मैं विद्यालय स्कूल बस से जाता हूँ। सेकंड है, चलती बस से उतरने का प्रयास नहीं करना चाहिए। दोनों वाक्य के अंदर बस शब्द का प्रयोग हो गया। नेक्स्ट है हमारा वश। वश का अर्थ होता है अधीनता। अब हमें वश शब्द का प्रयोग वाक्यों में करना है, दो वाक्य बनाने हैं। तो फर्स्ट हमारा, शैतान बच्चों को वश में करना बड़ा मुश्किल है। सेकंड शब्द बन, वाक्य बनेगा, माफ कीजिएगा यह काम मेरे वश में नहीं है। ये हो गया वश शब्द से दो वाक्य। नेक्स्ट है बस। अब बस का अर्थ यहाँ पे हम लेंगे पर्याप्त के रूप में। तो फर्स्ट वाक्य बनेगा, अब मैं नहीं खा सकता। बस अब मैं नहीं खा सकता, यानी कि काफ़ी हो गया, अब मैं नहीं खा सकता हूँ। सेकंड वाक्य बनाएंगे हम, बस कीजिए अब मुझे आपकी फिजूल की बातें नहीं सुननी है। ये हुआ हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। फर्स्ट जो क्वेश्चन है उसका आंसर कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड।
हम पाँच मित्रों ने तय किया कि शाम चार बजे की बस से चलें। पन्ना के इसी कंपनी की बस संतना के लिए घंटे भर या घंटे भर बाद मिलती है। ऊपर दिए गए वाक्यों में ने, की, से आदि शब्द वाक्य के दो शब्दों के बीच संबंध स्थापित कर रहे हैं। ऐसे शब्दों को कारक कहते हैं। इस तरह जब दो वाक्यों को एक साथ जोड़ना होता है, की का प्रयोग होता है। कहानी में दोनों प्रकार के चार वाक्यों को चुनिए। की के उपयोग वाले वाक्य। लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफ़र नहीं करते। सेकंड है, यह समझ में नहीं आता था कि सीट पर हम बैठे हैं या सीट हम पर बैठी है। नेक्स्ट है, हमें गिलानी हो रही थी कि बेचारी पर लदकर हम चले आ रहे हैं। नेक्स्ट है, हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे इंजन है। कारक चिन्हों से जुड़े वाक्य। देखिए, फर्स्ट है, बस को देखा तो श्रद्धा उमड़ पड़ी। सेकंड है, डॉक्टर मित्र ने कहा डरो मत चलो। नेक्स्ट है, जैसे माँ बच्चे को मुँह में दूध की शीशी लगाती है। नेक्स्ट है, दोनों तरफ हरे भरे पेड़ थे जिन पर पक्षी बैठे थे। यह हुआ हमारा सेकंड जो क्वेश्चन है उसका आंसर कंप्लीट। इसमें हमने क्या बताया कि शब्दों से बने हुए शब्द जो ढूंढे हैं इस चैप्टर में कौन-कौन से आए हैं और कारक चिन्हों के प्रयोग का जो शब्द हुए हैं उनके वाक्य हमने लिखे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम फौरन खिड़की से दूर सरक गए। चांदनी में रास्ता टटोलकर वह रेंग रही थी। सरकना और रेंगना जैसी क्रियाएँ दो प्रकार की गति बताती है। ऐसी कुछ और क्रियाएँ एकत्रित कीजिए जो गति के लिए प्रयुक्त होती है। गति अर्थात मतलब आपको इसकी स्थिति बतानी है, गति बतानी है कि चलना, रेंगना, घूमना, ये सब क्या है, इस गति के अंतर्गत आते हैं, जैसे घूमना इत्यादि। इन्हें वाक्यों में प्रयोग कीजिए। इन शब्दों को हमें क्या करना है, वाक्यों में प्रयोग करना है। देखिए चलना, चलना का हम वाक्यों में प्रयोग करेंगे। मैं प्रतिदिन दो किलोमीटर पैदल चलता हूँ। नेक्स्ट है गुजरना, इसका वाक्य में प्रयोग कैसे करेंगे, मैं रोज तुम्हारे घर के सामने से गुजरता हूँ।
नेक्स्ट सरकना शब्द का वाक्य में प्रयोग देखिए, बस धीरे धीरे सरक रही थी। नेक्स्ट निकलना, राम किसी को बताए बिना चुपचाप निकल गया। ये हुआ इस क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट। नेक्स्ट देखिए, कांच बहुत कम बचे थे, जो बचे थे उनसे हमें बचना था। इस वाक्य में बच शब्द को दो तरह से प्रयोग किया गया है, एक शेष के अर्थ में और दूसरा सुरक्षा के अर्थ में। नीचे दिए गए शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करके देखिए। ध्यान रहे, एक ही शब्द वाक्य में दो बार आना चाहिए और शब्दों के अर्थ में कुछ बदलाव होना चाहिए। जल हार, देखिए फर्स्ट जल देखिए, जल की एक बूंद न गिरने से धरती जल रही है। अब जल यहाँ किसके लिए है? पानी के लिए। और धरती जल रही है, वहाँ पे जल किसके लिए आया है? जलने के लिए, अर्थात तपन के लिए। नेक्स्ट हार, एक तो तुम छोटे से पहलवान से हार गए, हार यानी कि पराजय से लिया गया। और दूसरे अर्थ में देखिए, हमसे पुरस्कार और हार की आशा लगाए हो, हार यानी कि गले में पहनने वाला हार फूलों के। तो ये दोनों का अर्थ क्या हो गया? अलग अलग हो गया, जबकि शब्द एक है लेकिन दोनों का अर्थ क्या है? अलग प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट है, बोलचाल में प्रचलित अंग्रेजी शब्द फर्स्ट क्लास में दो शब्द है, फर्स्ट और क्लास। यहाँ क्लास का विशेषण फर्स्ट, क्योंकि फर्स्ट संख्या है, फर्स्ट क्लास संख्यावाचक विशेषण का उदाहरण है। महान आदमी में किसी आदमी की विशेषता है महान, यह गुणवाचक विशेषण है। संख्यावाचक विशेषण और गुणवाचक विशेषण के दो दो उदाहरण खोजकर लिखिए। मैंने आपको विशेषण जब पढ़ाया था ग्रामर की टॉपिक के अंदर, उसमें भी बताया था, उसमें भी एग्जाम्पल बताए हुए थे, तो आप आराम लिख सकते हो। संख्यावाचक के एग्जाम्पल है पाँच दोस्त। सेकंड है बहुत कम कांच। नेक्स्ट गुणवाचक विशेषण के है नई नवेली बस। सेकंड है हरे भरे पेड़। अब हम देखते हैं कि इस चैप्टर में जो पा जो मुहावरे प्रयुक्त हुए हैं वो कौन-कौन से हुए हैं, वो देखिए। पाठ में प्रयुक्त मुहावरे, फर्स्ट है गजब होना। गजब होना का अर्थ होता है आश्चर्यजनक बात होना, अर्थात आश्चर्य, अचानक से कोई आश्चर्यजनक बात हो जिस चौंकाने वाली हो तो वो क्या होता है, एकदम से मुंह से निकलता है कि गजब होना। नेक्स्ट है सेकंड, आगा पीछा करना। आगा पीछा करना का अर्थ होता है दुविधा की स्थिति में होना।
नेक्स्ट है थर्ड, कूच करना। कूच करना का अर्थ होता है अन्य स्थान पर जाना, अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए जाने के लिए रवाना होना क्या कहलाता है? कूच करना। नेक्स्ट है फोर्थ, प्राणांत होना। जब मैंने आपको शब्दार्थ करवाए थे तभी भी बताया था प्राणांत का अर्थ होता है मृत्यु, अर्थात प्राणांत होना यानी कि मृत्यु को प्राप्त होना। नेक्स्ट है फाइव, जान हथेली पर रखना। जान हथेली पर रखने का मुहावरे का अर्थ है मौत से न डरना। नेक्स्ट है प्रयाण करना। प्रयाण करने का अर्थ होता है मर जाना। ये हुए प्रयुक्त मुहावरे जो कि पाठ में प्रयुक्त हुए थे। यहाँ होते हैं आपका थर्ड चैप्टर के क्वेश्चन आंसर कंप्लीट। आप सभी को ये क्वेश्चन आंसर फेयर नोटबुक में राइट करना है और साथ में आपका जो फर्स्ट और सेकंड चैप्टर है वो भी आपको साथ में रिवाइज करना है। आपको ग्रामर में कारक और विशेषण जो टॉपिक कंप्लीट करवा दिए उनको भी आपको साथ में रिवाइज करते हुए चलना है। आप सभी को ये फेयर नोटबुक में राइट करके और लर्न भी करना है। कल की जो क्लास होगी उसमें हम अपना next chapter, chapter number four start करेंगे।